नमस्कार दोस्तों, काम सक्ती जीवन सक्ती का एक रूप है, किन्तु आज कल तो जीब के चटोरपन और इंद्रियों की लिपसा को संतुष्ट करना मनुसरी के जीवन का उद्देश्य बन चुका है। पिखलने लगती हैं, जैकि कुछ धात वे जलने लगती हैं, सरी के कुछ तक तो पिखलकर मुझ तुमें मिलने लगते हैं। दोस्तो अक्सर देखा जाता है कमुग ब्यक्तियों के पेसाब का रंग पीला होता है, क्योंकि उसमें पित, छार, सरकड़ा जैसे सरी की उप्योगी चीज़े मिली हुई होती हैं। दोस्तो कभी-कभी उनका पेसाब अधिक चिकना, गाढ़ा, सफीदिलिये और लस्दार होता है। इसमें चर्वी, एल्विमुन और हड्डियों का भाग मिला होता है। जब अधिक गरम पेसाब आता है, तो उसमें कई बार फासफोरस और आरेंज जैसी आमुल्य वस्तिय मिली होती है। दोस्तो इस तरह काभागनी से सरी के रस पिघल-पिघल कर नीचे बहते रहते हैं और देह खोखली हो जाती है। तो चाह, अस्तनाय तंत्र, पेसिया, अस्ति-पंजर उस अगनी से जलते रहते हैं और वे मामुली रोगों से बचने की अपने सक्ति खोव देते हैं। दोस्तो, सरीर की गर्मी के कारण वेक्त की चमडी, खुर्दरी, काली, सूखी और बिना तेजवाली हो जाती है। पास से देखने पर वेक्त का सरीर विल्कुल ब्रूखा और मुर्दी की तरह दिखता है। लकवा, गठिया, सरीर ककापना, हाथ ककापना जैसे वार्द संबंधी रोग अक्सर अधिक मैथुन से ही होते हैं। और वह मैथुन कैसा भी हो सकता है। प्रत्यच या फिर अप्रत्यच है। दोस्तों, यह अगनी मस्तिस्क के लिए तो सबसे अधिक घातक है। अस्त्मान सकती और निड़े लिक सकती का तो लोप हो जाता है। दोस्तों, कामुटा का निश्चित प्रड़ाम आ सकती है। निर्वलता यह कमजोरी साथ में अपना एक बड़ा कुटूम्ब लेकर आती है। उसके साथ बाल बच्चे सरीर के जिस कोने में जगा पाते हैं उसे में अपना डेरा बना लेते हैं। केवल इस्त्री संभोग ही काम वासना नहीं है। यदि कोई विक्ति केवल मैथून की मर्यादा का ही थोड़ा उलंगन कर दे तो उसको बिसेश प्रकार की हानी होती है। वासना सम्मंधी विचार का मुगता के दिये को दला देते हैं। मन में इस प्रकार के विचार आए नहीं कि रक्त में से वीर वन्ने का मैथून सुरू होता है। नार्मली वीर रक्त में मिला रहता है। परंतु जब विचारो का मन्थन सुरू होता है तो दही में से घी की तरह रक्त में से वीर निकलता है। दोस्तो यह एक छोटी सी थैली में जमा होता है। विचारो की कारण मन्थन होकर जब विर उस थैली में जमा हो जाता है तो इंद्रियों में उत्तेजना हों लगती है। और विर वात के लिए वे आपको वीवस करती है। जिसके कारण यह विचार और भी अभी भागने समय तक मैथून में तल्लिन रहा लगा रहा तोस्तों इतने समय तक इस्तरी संभोग करने के जो परड़ाम होता है करीब करीब वह ही परड़ाम इस्तरी चिंतन करने वालें को भी भोगना पड़ता है दोस्तो नपु सकता अत्यधिक मैथून का ही परड़ाम है फिर चाहे वा मैथून इस्तरी के साथ किया गया हो या फिर बीचारों के साथ दोनों ही प्रकार से एक ही बात होती है वीर वाहनिया नाडियों को दोने ही सूर्थों में एक समान उत्तेजना बरदास्त करने पड़ती है जिस बिजनी के बल्प को लगातार बहुत दिनों तक जलाया जाएगा उसके भीतरतार थोड़ी समय में जलकर खराब हो जाएगा दोस्तों चूकी का मुवासना के साथ सारिक सक्तियों को भी उत्तेजना मिल जाती है इसलिए इसका प्रवाहा दूसरी बिचारों की अबेच्छा बहुत ही तीब होता है मस्तिस्क में जब इस प्रकार के बीचारों का तूफान उठता है तो दूसरे बीचार दुम दबा कर एक कोने में छिप जाते हैं दोस्तो जिस विक्त के सरीर और मन में एक ही प्रकार की जौला जल रही है वह विक्त कैसे सुसरह सकता है इस बात की कोई कलपना ही कर सकता है दोस्तो इस अगनी का काला और कड़वा धुआ आपके सरी को जला कर राक कर देगा अभी भी समय है मित्रो समल जाएए मैं आप से सिर्फ एक ही बात कहना जाएता हूँ यदि आप इस प्रकार की बिनासकारी विचारधारा में तलिन रहते हैं तो कृपया आप उससे बहान के लिए जीवन के दूसरे आयमों को छोने की कोशिस करिए आपका जीवन बदल जाएगा दोस्तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही ऐसे ज्यानवार धक और जानकारी से भरपूई वीडियो देखने के लिए आप मारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए विल आइकन को प्रिस कर लिजिए वीडियो पसंद आई हो तो अपनी सारे दोस्तों के साथ जरूर से जरूर सेर कर दीजिए लाइक कर दीजिए कमेंड में आपकी कोई राय हो या पर कोई सवाले सुझा हो तो जरूर बताइए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद